दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है फिर से आप सभी का मेरे इस YouTube channel में। तो देखिए, मैंने November Story नाम की एक वेब सीरीज़ देखी है Hotstar पे, उसी का मैं आपको यहाँ पे रिव्यू देने वाला हूँ। तो देखिए, कहानी लिटरली बहुत ही ज़्यादा amazing है, सस्पेंस से भरी है। देखिए, जैसे आपने अमेज़ॉन प्राइम पे एक वेब मूवी देखी होगी जिसका नाम था जोजी, वो एक स्लो बर्न फिल्म थी। ये भी स्लो बर्न वेब सीरीज़ है। मतलब आपको स्क्रीन पे स्लो नज़र आएगा, लेकिन अगर आप पेशेंस रखते हैं, आपको तमन्ना भाटिया की एक्टिंग देखनी है और बहुत ही डिफरेंट टाइप का रोल देखना है उनके लिए, तो आपको एक बार ये वेब सीरीज़ अच्छे से ठंडे दिमाग से बैठकर देखनी चाहिए। एक ऐसी लड़की की कहानी जो बहुत ही स्ट्रगलिंग लाइफ जी रही है, अपने फादर के साथ रह रही है और उसके फादर को अल्जाइमर है। ये पहले एपिसोड में पूरी तरह से बिल्डअप करके दिखाया है। अब अल्जाइमर होने के बावजूद भी उसके फादर सिक्सटीन्थ नवंबर, हर साल सिक्सटीन्थ नवंबर की डेट को अपने पुराने घर में टाइम स्पेंड करने जाते हैं। उन्नीस, सोलह नवंबर 2019 को एक ऐसा केस हो जाता है कि उसके फादर तो गए, लेकिन वहाँ मर्डर हो गया था। मतलब वहाँ पे मर्डर हुआ था और वहीं पे उसी समय उसके फादर भी वहाँ अवेलेबल थे। तो क्या मर्डर एक क्राइम नॉवलिस्ट तमन्ना के फादर ने किया है यहाँ पे? कहानी यही एक्सप्लेन करेगी। मैं लिटरली कह रहा हूँ, देखो बहुत से लोग ये कहेंगे कि तीन एपिसोड्स अच्छे नहीं है तो शायद वेब सीरीज़ अच्छी नहीं है, बहुत ज़्यादा बोरिंग है, लेकिन उनकी बात मत सुनिए। आपको समय समय पे हर चीज़ समझ आएगी, आप बस इसको ठंडे दिमाग से देखिएगा। इसमें सस्पेंस को इतना स्लो बर्न तरीके से कन्वे किया गया है कि आपको ठंडे दिमाग से बैठकर देखना ही पड़ेगा। कुछ होती हैं साइको थ्रिलर फिल्म्स जिनको यार पूरी तरह के से मतलब फास्ट पेसिंग वाली, अ, स-, अ, स्क्रीन प्ले होता है उनका, लेकिन यहाँ तमन्ना भाटिया ने जो November Story साइन करी है, November Story ये जो वेब सीरीज़ करी है, ये बहुत ही स्लो बर्न वेब सीरीज़ है। मतलब यहाँ पे एक साइको किलर के बारे में भी बताया, फिर ये बताया है कि भाई जो पशुपति सर हैं जो येसु का काम कर रहे हैं, यहाँ पे येसु का रोल कर रहे हैं, उनका रोल जिस तरीके से एक्सप्लेन किया है इस वाली वेब सीरीज़ में, बहुत ही ज़्यादा amazing तरीके से उनके रोल को डेवलप किया, उनके रोल की राइटिंग बहुत अच्छे से करी है, जिसकी वजह से आपको ये वेब सीरीज़ बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगेगी। इसकी I M D B rating eight point eight की है, डायरेक्शन इतना तगड़ा है, screen play, story writing, character writing, everything is worth it. आप साढ़े सात घंटे लगाकर अगर इस वेब सीरीज़ को देख रहे हैं ना, तो आपको ये बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपने अपना टाइम वेस्ट किया है। ये मैं आपको बहुत ही पहले और बहुत ही अच्छे से समझा दे रहा हूँ कि इसको ठंडे दिमाग से बैठकर देखिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी वेब सीरीज़ है। इसमें यार एक सीन आता है जिसमें एक पागल लड़की होती है, येसु यानी पशुपति सर के पास जो नेगेटिव रोल कर रहे हैं, उसका कोई रेप करने आ रहा होता है, और जो लोग रेप करने आ रहे होते हैं वो तो कहीं ना कहीं बच जाता है, लेकिन जो लेडी उनको लेकर आई है उसकी पीठ पे वो छोटी सी लड़की जिसका दिमाग थोड़ा पैरालाइज है, पेन घोंपती है। 47 टाइम्स, 47 बार उसकी पीठ में पेन घोंपती है। वो सीन देख के आपका दिमाग घूम जाएगा। फिफ्थ एपि वो है थर्ड एपिसोड के एंड का वो सीन है, और इतना ज़बरदस्त, थर्ड नहीं सॉरी सिक्स्थ एपिसोड के एंड का सीन है, वो देख के आपका दिमाग घूम जाएगा, मैं लिटरली बता रहा हूँ। मतलब यार इसमें स्क्रीन प्ले को और इसमें एक्टिंग को किस तरीके से पेश किया, जिसकी वजह से एक्टिंग और मतलब स्क्रीन प्ले भले ही स्लो लगता है, लेकिन उसको देखते देखते जब आप धीरे धीरे जब आपके सामने सारे सच्चे सच्चाई के पन्ने खुलेंगे ना, वो सीन आप देखोगे कि आखिर ऐसा क्यों हुआ था। आपको keep guessing keep guessing keep guessing keep guessing ये चीज़ बार बार करनी पड़ेगी। जो भी ऑडियंस है उन्हें ये समझ नहीं आएगा कि आखिर जो पशुपति सर हैं, जो यहाँ पे यीशु का रोल कर रहे हैं, आखिर उन्होंने ऐसा क्या गलत किया है। देखिए उनकी स्टोरी भी यहाँ बताई है कि वो एक काफ़ी अच्छे सर्जन बनना चाहते थे, लेकिन उनके हाथ कांपते थे, तो वो सर्जन तो नहीं बन पाए, लेकिन अटॉप्सी डॉक्टर बन गए। फिर 1980s में एक ऐसा केस आता है जिसमें एक बस एक्सीडेंट हो जाता है, बस एक्सीडेंट हो जाता है और 43 लोग उसमें मर जाते हैं। उसकी अटॉप्सी इन्होंने ही करी। फिर एक लेडी इन्हें मिलती है जो अटॉप्सी करने तो उसकी बॉडी को लेकर आते हैं, लेकिन वो जिंदा होती है। उसी से ही सारा रिलेट करके हमें कितना अच्छे से दिखाया है। मतलब जो गणेशन का रोल, जो तमन्ना भाटिया के फादर का रोल कर रहे हैं, उनकी कितनी बड़ी फॉल्ट है। तमन्ना भाटिया उनकी बहन के साथ क्या हुआ, जो और जो पशुपति जो येसु हैं, उनका कैरेक्टर डेवलपमेंट किस तरीके से गोल गोल हमें घुमा रहा है, ये कहानी आपको बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करेगी। यार जो भी लोग ये बोल रहे हैं ना कि ये ये वेब सीरीज़ बेकार है या ये वेब सीरीज़ नहीं देखनी चाहिए, ये बोरिंग है, उनकी बात मत सुनिए। साढ़े सात घंटे बैठकर अगर आप देख लोगे ना, आपका दिमाग घूम जाएगा कि इसमें हो क्या गया है। ऐसी वेब सीरीज़ इंडियन सिनेमा में ना सौ साल में एक बार बनती है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो इस वेब सीरीज़ को प्लीज़ आप जाने मत दो। डिज्नी प्लस Hotstar पर अवेलेबल है, और अगर आपके पास यहाँ पे अभी टाइम है तो जाके देखो यार, इतनी ज़बरदस्त वेब सीरीज़ ना और इतनी ज़बरदस्त एक्टिंग के साथ आपने कहीं भी नहीं देखी होगी। Tamannaah Bhatia, she just nailed it her role. इतना ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने अपना रोल निभाया कि आप पसंद कर लोगे। छोटे मोटे जो उनके साथ को एक्टर काम कर रहे हैं, उन को एक्टर का नाम तो नहीं पता, लेकिन उन्होंने सोरराई पोट्रू में भी एक्टिंग करी है, तो उनका रोल भी जब आप देखोगे ना तो उनका रोल देख के भी लगेगा कितना फनी कैरेक्टर इन्होंने डेवलप किया उनका, वो भी आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। तमन्ना भाटिया का यहाँ पे रोल ये है कि वो एक साइबर एक्सपर्ट है और उनके जो पुलिस ब्रांच है वहाँ पे हर कोई ना कोई वहाँ पे हैकिंग कर रहा है, हैक कर रहा है सारी ऑनलाइन फाइल्स को, तो उसका भी ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है।
ये कहानी ऐसी है जो आपको पहले एपिसोड से सेवेंथ एपिसोड तक बांध के रखेगी कि आखिर हो क्या रहा है। हाँ, आप बिल्कुल भी ये मत सोचना कि यार अगर ये बहुत ही स्लो स्क्रीन प्ले है तो चलो यार छोड़ देते हैं, बोरिंग है, ऐसा सोच के बिल्कुल मत छोड़ देना। आप बहुत ही ज़्यादा पछताओगे इस कर्म के लिए। मैं आपसे इतना कहना चाहता हूँ कि ऐसा सस्पेंस, ऐसा डायरेक्शन, ऐसा स्क्रीन प्ले आपने किसी और हॉलीवुड वेब सीरीज़ या हॉलीवुड वेब मूवी में नहीं देखा होगा। और तमन्ना भाटिया की पिछले दो महीने में ये दूसरी वेब सीरीज़ है आहा ओरिजिनल के इलेवेंथ आवर के बाद, तो वो शायद लोगों को ज़्यादा पसंद ना आई हो, लेकिन यार ये वेब सीरीज़ मास्टरपीस है, एक बार ज़रूर देखना। अगर आप लोग आईएमडीबी रेटिंग के थ्रू जाना चाहते हैं तो मैं आपको पहले बताना चाहता हूं कि एट से नीचे वाली वेब सीरीज़ मत देखिए जिनको आईएमडीबी रेटिंग एट से नीचे मिली है, लेकिन जिन्हें एट से ऊपर मिली है eight point seven, eight point eight और इसकी एट पॉइंट एट है November Story की, तो मैं कह रहा हूँ इसको मत छोड़िए प्लीज़। मैं आपको पर्सनली रिकमेंड कर रहा हूँ, एक साइको थ्रिलर और एक सस्पेंसफुल थ्रिलर, अगर एक साथ सस्पेंस थ्रिलर साइको ये सब अगर आपको वर्ड्स एक ही वेब सीरीज़ में देखना है ना, जाकर देखो यार November Story. सारे के सारे काम छोड़ो, अगर आपके पास सब्सक्रिप्शन है तो अच्छी बात है, सब्सक्रिप्शन नहीं है तो सब्सक्रिप्शन लो Hotstar का, जाके देखो यार, मज़े आ जाएंगे, मज़े। तो भाई टेक केयर, बाय बाय। जाते जाते इतना कहना चाहता हूँ कि मूवीज़ से रिलेटेड ढेर सारी अपडेट जानने के लिए मेरे चैनल को like share और subscribe करना मत भूलिएगा।